हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश साहू Abhipsa Education For Excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो आप सबको तो पता ही है, हम जो है पूरा chemistry पोर्शन खत्म करके आए हुए हैं और आज जो शुरुआत कर रहे थे हम जो है कक्षा दसवीं जो विज्ञान है उसका कौन सा चैप्टर बच्चों हम शुरुआत करने वाले हैं, chapter number five. Chapter number five क्या? चैप्टर नंबर फाइव जो है जिसमें हमें पढ़ना है biology के कौन से कौन से चैप्टर, हमारा पर्यावरण पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह, जो कि आपके अध्याय नंबर कौन सा है बच्चों, अध्याय नंबर पाँच है। ये कितने नंबर दे रहा है सर? ये हमें देगा चार नंबर। कितना? चार नंबर। ये अकेला चैप्टर ही आपके लिए एक यूनिट है और यूनिट नंबर ये है, सबसे लास्ट यूनिट है नाइन नंबर। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, यूनिट पे फोकस मत करो, चैप्टर पर ही फोकस कर लो। अब इस चैप्टर में हमें क्या डिस्कस करना है सर? अब ये जो क्या बोलता है हमारा जो पर्यावरण, अब पर्यावरण के बारे में तो सब परिचित ही है। अब वो पर्यावरण में क्या होता है, जो ऊर्जा का प्रवाह होता है, क्या होता है देखो पारिस्थितिक तंत्र में। अभी पारिस्थितिक तंत्र क्या है इस पर भी मैं थोड़ी देर बाद आने वाला हूँ। इसमें ऊर्जा का प्रवाह क्या होता है, जो फ्लो डायग्राम है, ये सब जो है इसमें हमें पढ़ना है। तो उसी कड़ी की शुरुआत हम कर रहे हैं और आज हम डिस्कस करेंगे कितने नंबर क्वेश्चन, एक नंबर के जो क्वेश्चन है उस पर आज डिस्कशन करेंगे भाई। तो चलो शुरुआत करते हैं, ज़्यादा लेट नहीं करते। कुछ जानकारी आपको पता ही होगी और कुछ जानकारी मैं थोड़ा बहुत दे दूंगा, बेसिक जानकारी जो आपको जरूरी है इस चैप्टर में। बाकी हम पीवाईक्यू डील करेंगे ही इसका। तो चलो शुरुआत करते हैं भाई। तो हमें क्या पता है, ये तो पता ही है जो आपको दिखाई दे रहा है वो क्या है भाई, वो आपके पर्यावरण से संबंधित है। क्यों? क्योंकि आपको आकाश दिखाई दे रहा है, आपको पूरा जमीन धरातल दिखाई दे रहा है, घास फूस दिखाई दे रहा है और पेड़ पौधे भी दिखाई दे रहे हैं। पेड़ पौधे नहीं है लेकिन यही बढ़ता है। तो ये सब क्या है भाई, ये सब के आपके आसपास के वातावरण ही है। तो इसी क्या बोलते हो भाई, पर्यावरण। तो जैसे कि इस पर्यावरण का मैं अगर डील करना चाहूँ तो एक शब्द में ये बोल सकता हूँ क्या भाई, पर्यावरण, परि प्लस आवरण, परि प्लस आवरण, परि आवरण, आपके आसपास के वातावरण, हमारे चारों ओर के वातावरण को ही जिसमें सभी जीव जंतु व निर्जीव सम्मिलित हो वो कहलाता है पर्यावरण। तो हम इसका शुभारंभ कर दिए, पर्यावरण के बारे में जान गए, ये समझ के चलता हूँ, ये जानते भी हो, कक्षा आठवीं कक्षा सातवीं से पढ़ते आए हो भाई पर्यावरण के चैप्टर, है ना। तो अब इसी कड़ी में मैं आगे बढ़ता हूँ तो मुझे क्या पता चलता है सर, अब इस चैप्टर में मुझे पता चलता है सर कि हमें पढ़ना है परितंत्र अथवा पारिस्थितिक तंत्र, जिसे क्या बोलते हैं इकोसिस्टम बोला जाता है, इसके बारे में पढ़ना है सर। ये क्या होती है उसको भी देख लेते हैं। अब अगर पारिस्थितिक तंत्र बोलूं मैं, एक वर्ड ही बोलूं तो एक चीज समझ में आ रहा है, कुछ क्या होता होगा, ये सिस्टम के रूप में चलता होगा या फिर सीक्वेंस होगा, ऐसा बोल सकता हूँ। क्यों? पारितंत्रिक तंत्र बोलते ही आपको ये लग गया कि कुछ पारिस्थितिक तंत्र मतलब ये जो है कुछ चैन या फिर कुछ सीक्वेंस का फॉलो करता होगा। जैसे प्रकृति के घटकों में अंतर संबंध के कारण अपने आप संचालित एक व्यवस्था बन जाती है जिसे पारिस्थितिक तंत्र कहा जाता है। प्रकृति के घटकों में अंतर संबंध के कारण, है ना, प्रकृति के कुछ घटक है जो आपस में एक क्या होता है भाई, इंटर रिलेशनशिप रहता है, आ, आपस में अंतर संबंध रहता है, उसके कारण एक संचालित अपने देखो अंतर संबंध के कारण अपने आप संचालित एक व्यवस्था बन जाती है। मतलब क्या, जैसे क्या होती है, हम क्या सोचते हैं बड़े को प्रणाम करना चाहिए बोलते आए हैं और करते भी है। अब ये जो है सब शुरुआत हुआ होगा तो स्टार्टिंग में क्या पता चला कि ये जो है एक रीजन था कि बड़ों को प्रणाम करना चाहिए, करना चाहिए। अब अब ऐसा हो गया कि हर लोगों की व्यवस्था बन गई, हम जितने भी बड़े दिखते हैं, हमारे रिलेटिव दिखते हैं, हम प्रणाम करते हैं, वो आदत बन गई है, व्यवस्था बन गई है। वैसे ही आपके जो पारिस्थितिक तंत्र में है ना, प्रकृति के घटकों में अंतर संबंध के कारण जो आपस में क्या होता है, जो घटक है, जैसे मैं बोलूँ आप जो है खा रहे हैं क्या, फूड खा रहे हैं, है ना, कुछ भी फूड खा रहे हैं, फिर आप डाइजेशन सिस्टम डाइजेशन सिस्टम काम करेगा, फिर वो इजी डाइजेस्ट हो जाएगा, फिर आप निष्कासित कर देंगे, है ना, फिर फिर अगले दिन आएगा, फिर आप खाएंगे, फिर निष्कासित करेंगे। अब ये व्यवस्था बन गई है। अब एक दिन नहीं खाए, दो दिन नहीं खाए, लेकिन तीसरे दिन तो खाने की जरूरत पड़ती है, तो ये भी एक व्यवस्था है। तो वैसे ही आपका क्या है, खाना का संबंध, भोजन का संबंध आपके पेट से है, आपके क्या है भाई श्वसन से है, आपके पाचन तंत्र से है, और उसके बाद आपके मल निष्कासन से है। तो ये जो एक व्यवस्था बन जाती है, एक घटक जो दूसरे घटक से क्या हो जाता है भाई, अंतर संबंध रहता है। तो ये संबंध को मैं बोल सकता हूँ पारिस्थितिक तंत्र, पारिस्थितिक तंत्र। या फिर और बोलूँ तो किसी विशेष क्षेत्र में पादप, जंतु एवं पर्यावरणीय कारक संयुक्त रूप से परितंत्र बनाते हैं। संयुक्त रूप से मतलब बहुत सारे रूप से मिलके, है ना। अतः एक परितंत्र में सभी जैव व अजैविक घटक होते हैं। भौतिक कारक जैसे ताप, वर्षा, वायु, मृदा एवं खनिज इत्यादि अजैव घटक है। अजैव घटक ये है और जैव घटक मतलब पादप, जंतु ये आते हैं, ठीक है। उदाहरण दे, दे दूं इसका तो क्या है, वन, तालाब, झील आदि, ये जो इसका प्राकृतिक परितंत्र है, ठीक। यहाँ तो समझ में आया बच्चों, वन, तालाब, झील आदि जो है प्राकृतिक परितंत्र है, ठीक। ये कुछ बेसिक जानकारी थी इसके बारे में, और जो धीरे धीरे हम जब इससे सीक्वेंस बढ़ेंगे तो आपको और कुछ कुछ बेसिक जानकारी देते जाएंगे, ठीक है। तो चलो अब चलते हैं कुछ कुछ क्वेश्चन की ओर कि कैसा टाइप इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो देखते हैं भाई क्या होगा यदि किसी बड़े इलाके में सारी कीटभक्षी चिड़िया समाप्त कर दी जाए। ये कब पूछा गया था? 2022 में पूछा गया था और 2018 में पूछा गया था। क्या कि कोई बड़े से इलाका है वहां से कीटभक्षी चिड़िया समाप्त कर दी जाए। कीटभक्षी चिड़िया मतलब जो छोटे छोटे कीड़ कीड़ों को खाती है, वैसे जो चिड़िया अगर वो समा क्या कर दे, समाप्त कर दी जाए तो क्या होगा? फसल उत्पादन बढ़ जाएगा, कीटों का प्रकोप बढ़ जाएगा, दूसरे पक्षियों की संख्या बढ़ जाएगी, कोई असर नहीं रहेगा। बताओ भाई क्या आएगा? अब वो कीटभक्षी चिड़िया ही खत्म हो गई वहां से, या फिर हटा भी दिया तो क्या होने वाला है भाई? वो होने वाला है क्या भाई, कीटों का प्रकोप बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके फसल को बर्बाद कौन करता है? कीट ही करते ना, वो कीड़े ही करती है, है ना। तो क्या होगा, वो कीटभक्षी ही नहीं रहेगा तो कीट को तो खत्म करने वाला ही नहीं है, तो वो कीट क्या करेगा, आपके भोजन को खत्म कर देगा, आपके फसल को खत्म कर देगा। समझे बच्चों, ये समझ में आया? बहुत इजी क्वेश्चन था। कब पूछा गया था? 22 और 18 पूछा गया था। अब देखते हैं नेक्स्ट, किसी बगीचे के जीवों की गणना में पाँच हज़ार पाँच सौ सड़सठ जो है घास के पौधे हैं, घास की मात्रा ज़्यादा दिखाई दे रहा है, चार सौ तिरपन झाड़ियाँ है, तेईस पेड़ है वह सात हज़ार सात सौ उनहत्तर जंतु पाए गए। इस बगीचे का कुल प्राथमिक उत्पादन होगा। अब देखो, अब दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है तो प्राथमिक उत्पादन क्या होगा भाई? बगीचे के समस्त जीवों का सम्मिलित जीवभार, बगीचे के समस्त वनस्पतियों का सम्मिलित जीवभार, बगीचे के समस्त जंतुओं की सम्मिलित जीवभार और केवल घास के पौधों का सम्मिलित जीवभार। तो आंसर क्या होगा भाई आपका? बगीचे के समस्त वनस्पतियों का सम्मिलित जीवभार। समस्त वनस्पति, समस्त वनस्पति के किसके अंतर्गत आ गया? बगीचे के समस्त वनस्पतियों का सम्मिलित जीव भार। तो देखो ये सात हजार सात सौ उनहत्तर दिख रहा है, पांच हजार पांच सौ सड़सठ दिख रहा है, घास के पौधे ये है, और सात हजार छह, सात हजार सात सौ उनहत्तर ये दिख रहा है, और चार सौ तिरपन और ये तेईस पेड़ दिख रहे हैं, डिजिट दिखाई दे रहा है, और बगीचे के समस्त वनस्पति का सम्मिलित जीव भार जो है इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, ऐसे टाइप क्वेश्चन आता रहता है इसमें। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में और देखते हैं क्या, मानव निर्मित पारिस्थितिक तंत्र है। अब मानव द्वारा कैसा मतलब घटक तैयार किया गया है वो पूछा गया था 2020 में कि मानव क्या बना सकता है या फिर क्या बनाया है। तो देखिए ऑप्शन देखें, वन को बना सकता है क्या मानव? वन को पहले से बना बुनाया रहता है लेकिन उसको मॉडिफाई किया जा सकता है, तो ये इसका आंसर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। ठीक है सर। फिर तालाब, तालाब बनाते हैं क्या? क्योंकि तालाब पहले से रहता है, इस पर विचार करेंगे। फिर मछली घर दिखाई दे रहा है और झील दिखाई दे रहा है, तो तालाब में मछली रहता है ये तो पता है मुझे, लेकिन मछली घर अलग से हो सकता है? हाँ हो सकता है, लेकिन बनाया कौन है? मनुष्य ने। तो अच्छा क्या, क्या पता चला? मानव निर्मित पारिस्थितिक तंत्र है मछली घर। ठीक, 2020 में पूछा गया था ये। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा के मुख्य स्रोत है। अब ऊर्जा के सोर्स जो है, मेन सोर्स कौन सा है? अब ये पूछते ही मुझे पता चल रहा है इसका आंसर क्या है, क्योंकि सबको पता है इसका आंसर क्या है भाई। देख लो ऑप्शन देख लो, भोज्य पदार्थ है क्या? खाने पीने की चीज ही जो है जो सबसे मुख्य है, ऊर्जा, सौर ऊर्जा, हरे पौधे या फिर उपयुक्त सभी। उपयुक्त सभी भी हो सकते हैं, लेकिन मुख्य बोल दिया, क्या बोल दिया? मुख्य स्रोत। तो कौन आएगा भाई? सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा ही क्या होता है? आपके फूड के लिए रासायनिक ऊर्जा की भांति काम करता है जब आप तक पहुंचता है तो। ठीक है, तो आंसर क्या होगा? बी। कब पूछा गया था भाई? 2020 में ही पूछा गया था, सेट सी में। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। खाद्य श्रृंखला के उत्पादकों एवं उपभोक्ता के विभिन्न स्तरों को कहा जाता है। खाद्य श्रृंखला के उत्पादकों एवं उपभोक्ता के विभिन्न स्तरों को क्या कहा जाता है भाई? अब खाद्य श्रृंखला, ये खाद्य श्रृंखला तो आपको पता ही होगा, हम जो है घास को खाते हैं, है ना? घास, अरे घास को खाता है क्या कोई और जीव जंतु खाता है? उस जीव जंतु को हम खाते हैं, सर्वाहारी के श्रेणी में आते हैं। तो ये चैन चलता रहता है, कीट कीट को कोई बड़ा कीट खाता है, उसी कीट को फिर हम खाते हैं, हमको कोई और खाता है, जो शेर खाता है। ये जो सीक्वेंस है जो आप पढ़े हैं, जो जानते होंगे इसके बारे में, है ना, तो वो जो है खाद्य श्रृंखला है, वो उत्पादक और उपभोक्ता, उत्पादक जो प्रोड्यूसर है वो, और उपभोक्ता जो हम उसका उपभोग कर रहे हैं, जो हम यूज कर रहे हैं वो, उसके विभिन्न स्तरों को क्या कहा जाता है? खाद्य जाल बोला जाता है कि पोषक स्तर बोला जाता है, अपघटक बोलते हैं कि अपमार्जक। अपमार्जक तो होगा ही नहीं, वो साबुन और अपमार्जक वाला है। अपघटक ये हो सकता है, चांसेस है। पोषक स्तर, स्तर लेवल को बता रहा है, मतलब ये चांसेस ये भी है। खाद्य जाल, ये जाल है क्या? जाल फैला हुआ है क्या? नहीं, ये नहीं हो सकता। पहला और डी ऑप्शन तो खत्म होता हुआ, अब ऑप्शन बच रहा है बी और सी। बताओ भाई क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, पोषक स्तर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं भाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैविक घटक कहा जाता है, जैविक जैव का घटक कौन सा है भाई? बताओ भाई। अब घटक है, उपभोक्ता है, उत्पादक है, क्या आएगा सर? इसका ऑप्शन तो आल आएगा, आल मतलब उपयुक्त सभी। ठीक, समझ में आया? आगे बढ़े। आम के एक पेड़ पर लगभग इतना कीड़ कीड़े, इतना पक्षी और इतना सांप रहते हैं, तो ऊर्जा का शंकु होगा। अब क्या होगा भाई? अब देखो ऊर्जा का शंकु देखो कितना, एक पेड़ में लगभग 2234 कीड़े हैं, ज़्यादा कीड़े मात्रा ज़्यादा है, छप्पन पक्षी है और तीन सांप रहते हैं। तो ऊर्जा का शंकु कैसे होगा? निश्चित नहीं होगा, आयताकार होगा, उल्टा होगा या सीधा। इस पर मैं आपको अच्छे से इसको चैप्टर में अच्छे से बता ही दिया हूँ, लेकिन फिर भी बताओ इसका आंसर क्या होगा, आप पढ़ के भी आए होंगे, बताइए इसका आंसर क्या होगा भाई? इसका आंसर होगा सीधा। क्या होगा? सीधा। इस पर मैं अगर आपको डाउट है तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताइए, फिर मैं और अच्छे से एक्सप्लेनेशन दूंगा, इसके अलग से वीडियो भी बना दूंगा, लेकिन थोड़ा टाइम लगता है इस चीज़ में, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसका आंसर क्या होगा भाई? सीधा होगा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताइए इसका आंसर ना, क्यों होगा उसको भी। एक कीड़े के जीवन चक्र में चार अवस्था है, अंडा, लार्वा, प्यूपा व वयस्क। यदि उसके अंडा, लार्वा व प्यूपा अवस्था किसी अन्य जीव के शरीर के अंदर पूरी होती है तो उसका जीवन चक्र कितने पारिस्थितिक तंत्रों में पूरा होगा? बताओ भाई। एक जो है पहले से उसका हवा है क्या, अंडा, लार्वा, प्यूपा व वयस्क। यदि उसकी ये जो अवस्था है, चारों अवस्था है, अन्य जीव के शरीर के अंदर पूरी होती है, दूसरे जीव के अंदर में पूरी होती है, तो उसका जीवन चक्र कितने पारिस्थितिक तंत्र में, एक है दूसरे में कंप्लीट हो रहा है, कितने अवस्था होगी भाई? दो। ये हुआ इसका राइट आंसर। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, एक तालाब के पारिस्थितिक तंत्र की खाद्य श्रृंखला का विस्तार जलीय पौधा, छो, छोटी बड़ी मछलियों से लेकर मनुष्यों तक है। यहाँ एक पोषक स्तर से अगले पोषक स्तर को प्राप्त होने वाली ऊर्जा है, क्या होगी भाई? खाद्य श्रृंखला का विस्तार जलीय पौधे से लेकर बड़ी पौधे और मनुष्य तक है। एक पोषक स्तर से अगले पोषक स्तर को प्राप्त होने वाली ऊर्जा है, कम होती जाएगी कि अधिक होती जाएगी, समान बनी रहेगी या कभी क, कभी कम कभी अधिक रहेगी? बताओ भाई इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा क्या, कम होती जाएगी। क्यों? छोटी सी बड़ी की ओर जा रहे हो आप, क्या छोटी बड़ी मछलियों से लेकर मनुष्य तक जा रहे हैं। इससे क्या होता है, उसका पोषक स्तर जो है, अगले पोषक स्तर को प्राप्त होने वाली जो ऊर्जा है वो कम होती जाएगी, डिक्रीजिंग होता जाएगा। ठीक, समझ में आया बच्चों? ये आया था 2017 में, इजी क्वेश्चन है। ठीक है, अब देखो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पारिस्थितिक तंत्र शब्द का सबसे पहले उपयोग किया जाए, ये सबसे आप पूछा जाना क्वेश्चन है, हालांकि नहीं पूछा गया है उसमें, लेकिन इसको आपको याद रखना है। जब भी आप biology पढ़ रहे हो, जब भी आप jeev vigyan पढ़ रहे हो, तो ये जो कुछ वर्ड है वो अगर आप नहीं पूछ रहे, आज नहीं पूछ रहा है इसको, तो कॉम्पिटिशन एग्जाम में बिल्कुल पूछ देता है भाई। तो इसको याद रखना है। कौन आ गया इसका आंसर? आंसर आएगा क्या? Option number C, A G Tansley, जो कि आपके महान क्या थे, ये महान बायोलॉजिस्ट थे, महान जीव विज्ञानी थे, जिन्होंने बताया कि पारिस्थितिक तंत्र क्या होता है और उसका उच्चारण किया और उसके बारे में डेफिनेशन भी यही ने सबसे पहले दिया। ठीक है, अब चलते हैं एक और लास्ट क्वेश्चन की ओर। अब क्या पूछ सकते हैं भाई, खुले नमे नम स्थान पर रखे ब्रेड के एक टुकड़े पर फफूंद उग गई। ठीक है, कुछ दिनों में उस पर कुछ कीड़े मक्खियां आदि दिखाई देने लगे। इस खाद्य श्रृंखला में आखिरी पोषक तत्व स्तर पर है, क्या होगा भाई? ऑप्शन देखो, खाद्य पदार्थ, ब्रेड, मक्खियां, इनमें से कोई नहीं। खाद्य पदार्थ जो अंतिम पोषक स्तर होगा ही नहीं, ब्रेड चांसेस कम है, क्या बच रहा है, इनमें से कोई नहीं होगा ही नहीं। मक्खियां, मक्खियां ही आ जाती है जो कि पोषक पोषण करती है उसका, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, मक्खियां। समझ में आया, यहाँ तक समझ में आया। अब कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं रिक्त स्थान के बारे में। किसी भी खाद्य श्रृंखला में प्रायः प्रथम पोषक स्तर होते हैं, बताइए। बिल्कुल मैं बताऊंगा थोड़ा थोड़ा इसके बाद आंसर। ठीक है, खालिस्तान जैविक तथा अजैविक घटकों को पूर्ण समन्वय से से बनी व्यवस्था है। कब पूछा गया था? 2017 में। ये 2017 के सेट सीन पूछा गया है। खालिस्तान तत्वों के प्राकृतिक चक्रीकरण में अहम भूमिका निभाते हैं। वे जीव जो हर हरे पेड़ पौधे को खाते हैं खालिस्तान कहलाते हैं भाई, जो हरे पेड़ पौधे को खाते हैं। कब पूछा गया था? 2018 में। तो चलो आंसर की ओर चलते हैं धीरे धीरे। ठीक है, आप गैस कर पा रहे हैं, गैस कर पा रहे हैं तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, नहीं तो फिर मैं आंसर में जाने वाला हूँ। पारिस्थितिक तंत्र शब्द का उपयोग सबसे पहले किसने किया, बताने की जरूरत है क्या? हाँ, 2018 और 22 में पूछा गया था ये। सही विकल्प नहीं पूछा गया, लेकिन पूछा किसमें गया है भाई, पूछा किसमें गया है ये ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, वो भी फिल इन द ब्लैंक्स में। ठीक है, सभी पारिस्थितिक तंत्रों के लिए ऊर्जा का पिरामिड खाली स्थान होगा। ऑप्शन बता सकते हैं तो बताइए भाई, जल्दी बताइए। हंड्रेड परसेंट सही एक्यूरेट आंसर देना है तो बिल्कुल तुरंत कमेंट कीजिए, या फिर यहाँ तक आप वीडियो पॉज कर सकते हैं, फिर आप अपने से आंसर टाइप करके भेज दीजिए, मैं अगले स्लाइड में आपको आंसर देने वाला हूँ। तो देखिए, किसी भी खाद्य श्रृंखला में प्रायः प्रथम पोषक स्तर खाली स्थान होते हैं। तो प्रथम पोषक स्तर को क्या बोलते हैं बच्चों? प्रथम पोषक स्तर को बोलते हैं उत्पादक। प्रथम पोषक जो पहले ही आपको पोषण के लिए दे प्रदान करे उसे प्रोड्यूसर बोलते हैं। क्या? उत्पादक, प्रोड्यूसर। ठीक, दूसरा क्वेश्चन क्या बोलता है? खाली स्थान जैविक तथा अजैविक घटकों के पूर्ण समन्वय से बनी व्यवस्था है। पूर्ण समन्वय से बनी व्यवस्था क्या है भाई? पारिस्थितिक तंत्र, जिसे परितंत्र भी बोला जाता है। यही क्या है, ये जो है इसका, ये जो है इसका क्या है भाई, अजैविक घटकों के पूर्ण समन्वय से बनी व्यवस्था है, ठीक है। खाली स्थान, तो इसके अंदर क्या आएगा? पारिस्थितिक तंत्र। आप आंसर गेस भी क्यों है तो भी ठीक है, नहीं भी क्यों होंगे तो आंसर बिल्कुल आपको मिल रहा है भाई। खाली स्थान तत्वों के प्राकृतिक चक्रीकरण में अहम भूमिका निभाते हैं। कौन? अपघटक। अपघटक जो है क्या करता है? प्राकृतिक चक्रीकरण में अहम भूमिका निभाता है और अब अपघटन होके प्रोसेस बढ़ता जाता है, ठीक है। वे जीव जो हरे पेड़ पौधे को खाते हैं वो क्या कहलाता है भाई? प्राथमिक उपभोक्ता। क्या कहलाता है? प्राथमिक उपभोक्ता कहलाता है, ठीक, क्लियर। अब, अब मैं क्या बात कर रहा था? हाँ, ये जो है आपका चार क्वेश्चन हो गया। अब क्या बचा? हम्म, एक खाद्य श्रृंखला में खाली स्थान को छोड़कर सभी जीव उपभोक्ता है। किसको छोड़कर? ये इसका आंसर बताओ भाई, किसको छोड़कर? उत्पादक को छोड़कर। अब ये क्यों होता है? अब बताओ, अब देखो जो हरे पेड़ पौधे हैं पहले से आया है, वो खुद प्रोड्यूसर है, वो खुद उत्पादक है, तो वो जो है उसी का उपभोग करेगा क्या? हरे पेड़ पौधे खुद को खाएगा? हरे पेड़ पौधे खुद को खाता ही नहीं है, मतलब वो कोई और खाता है। अगर कोई और खाता है वो क्या कहलाएगा? उपभोक्ता कहलाएगा, है ना। तो उत्पादक उपभोक्ता नहीं हो सकता, लेकिन उपभोक्ता जरूर उत्पादक का काम कर सकता है, ठीक है। ये इंटरेस्टिंग चीज है भाई। तो इसका आंसर क्या आएगा? उत्पादक। क्या इसका आंसर आ गया? क्या? उत्पादक, ठीक, ये तो पता ही है, ठीक है। अब क्या बचा? सभी पारिस्थितिक तंत्रों के लिए ऊर्जा का पिरामिड खाली स्थान होगा भाई। क्या होता है ऊर्जा का पिरामिड? सीधा होता है। ये हुआ आपका आंसर, ठीक है। लॉयल्टी के साथ आप आंसर दिए होंगे, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल दे सकते हैं भाई, और ये इसको देखने के बाद दिए होंगे वो तो पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो चलो ये हुआ आपका एक नंबर के क्वेश्चन। अब मिलते हैं इसके और जो बचे हुए जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है वो सब के बारे में भी पढ़ेंगे, और साथ में हम पढ़ेंगे किसके बारे में, दो नंबर के जो आने वाले क्वेश्चन है उसके बारे में भी चलेंगे बच्चों, ठीक है। तो जैसा कि मैं बता रहा था कि हमारा जो एग्जाम सीरीज मिशन 2023 चल रहा है उसमें आप जो है अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे हैं भाई, और आपका जो टारगेट है 100% मेहनत का वो करते आ रहे होंगे, स्मार्ट वर्क करते रहे होंगे और चल भी रहा होगा। आप, आप खुद पढ़ रहे हैं और अपने दोस्तों को भी बिल्कुल शेयर कर रहे होंगे, मुझे पूरा उम्मीद है, भरोसा है। आप जम के मेहनत करिए, लगे रहिए, और कुछ दिनों बस बचा है एग्जाम में, उसके लिए बिल्कुल आप बी सीरियस। बी सीरियस का मतलब ये नहीं कि आपको सीरियस हो जाना है, पढ़ाई के लिए सीरियस रहिए। भले आप क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करें, बीच बीच में रेस्ट लें, लेकिन इतना है कि अपने आपका रूटीन को मेंटेन करिए और बिल्कुल लेक्चर देखिए और रिवीजन जरूर करते रहिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।